दोस्तों, संजू सैमसन के साथ टीम इंडिया में हो रहे भेदभाव पर BCCI को मिली है खुली धमकी। तो क्या है खबर की पूरी जानकारी, किस तरह की धमकी BCCI को मिली है संजू सैमसन के साथ भेदभाव करने पर, बताएंगे इस वीडियो में। अगर आप भी हैं भारतीय टीम के फैन तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में खराब प्रदर्शन करने का भारतीय टीम का जो एकमात्र कारण था वो था भारतीय टीम का ओपनिंग और ओपनिंग के साथ साथ विकेट कीपिंग की जिम्मेदारी। जहां पर दोस्तों विकेट कीपिंग के तौर पर ऋषभ पंत और दिनेश कार्तिक को आजमाया गया, वहीं ओपनर्स के तौर पर रोहित शर्मा और के एल राहुल का। लेकिन एक खिलाड़ी ऐसा है जो दोनों प्रॉब्लम्स को दूर कर सकता है, लेकिन अभी भी टीम इंडिया और BCCI उसे मौका देने पर उतारू नहीं हो रही है। दरअसल दोस्तों, हम जिस खिलाड़ी की बात कर रहे हैं वो है संजू सैमसन। संजू सैमसन जो कि टी ट्वेंटी क्रिकेट के बेहतरीन बल्लेबाज हैं, लेकिन अभी तक BCCI ने उन्हें एक भी मुकाबले में प्लेइंग इलेवन में जगह नहीं दी। दरअसल दोस्तों, इस समय भारत और न्यूजीलैंड के बीच तीन टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला खेली जा रही थी, जिसका पहला मुकाबला बारिश की वजह से रद्द हुआ, लेकिन बाकी के दो मुकाबले पूरी तरीके से लगभग लगभग कंप्लीट हुए। लेकिन उस दोनों ही मुकाबले में टॉस हुआ तो मतलब प्लेइंग इलेवन जब आई तो उसमें संजू सैमसन का नाम नहीं था। संजू सैमसन जो कि भारतीय टीम के एक बेहतरीन बल्लेबाज हैं, उनका ना खिलाया जाना भारतीय प्रशंसकों के लिए बहुत ही बुरी खबर थी। ऐसे में BCCI के ऊपर अब बहुत बड़े आरोप लगने लगे। जी हां दोस्तों, ट्विटर पर BCCI के ऊपर भारतीय प्रशंसकों ने खुले खुले आरोप लगाए कि वो ऋषभ पंत को लेकर बायस्ड हैं। उनका कहना है कि ऋषभ पंत को ज्यादा मौके मिल रहे हैं और जो यहां पर दोस्तों संजू सैमसन है उनको BCCI एक भी मौका देने को तैयार नहीं है। ऐसे में दोस्तों फैंस बोल रहे हैं कि अगर इसी तरह से आप संजू सैमसन के साथ बिहेव करेंगे तो हम क्रिकेट देखना छोड़ देंगे और आप जो इस समय एकदम पटल पर यानी सबसे ऊपर BCCI बैठी हुई है वो बिल्कुल ही नीचे आ जाएगी, क्योंकि BCCI को बनाने वाले फैंस ही हैं। अगर फैंस गुस्सा हो गए तो BCCI की खटिया खड़ी हो जाएगी। आपको क्या लगता है ऋषभ पंत और संजू सैमसन में से किसे ट्राई करना चाहिए विकेट कीपिंग में? comment में अपनी राय जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।